यार एक पिक्चर आई थी हेरा फेरी सीरीज। अब उस पिक्चर को कहा जाता है कि जनरेशन ऑफ मीम्स जो है वो उसी पिक्चर से हुआ था और highest number of meme template हमें उस पिक्चर से मिले थे। उस पिक्चर के अंदर तीन अतरंगी से कैरेक्टर्स थे और उन कैरेक्टर्स को ढेर सारे पैसे मिल जाते हैं और तब एक गाना आता है, ऊपर देने वाला जब भी देता देता छप्पर फाड़। अब स्टोरी का मोरल ये है कि इस वीडियो में जिन प्लेयर्स की बात कर रहे हैं उन पर वैसे ही पैसों की बारिश हो चुकी है जैसे कि उस पिक्चर में राजू, श्याम और बाबूराव पर हो गई। जी हाँ, तो अब मैं बात करने वाला हूँ ऐसे पांच प्लेयर्स की जिनका इस IPL Mega Auction के अंदर प्राइस स्काई रॉकेट कर गया है, जो अर्श से फर्श तक का सफर इस IPL Auction में प्राइस पॉइंट के हिसाब से सेट कर चुके हैं। और देखना होगा इसमें से कुछ डिजर्व है और कुछ तो भैया बिल्कुल मतलब ऐसे वो कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन भैया फायदा मिल गया है, बस डिजर्व नहीं करते थे लेकिन पैसे तो मिल गए। तो खैर बात करेंगे एक एक करके सबकी, लेकिन उससे पहले छोटी सी अपील है, लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल cricket carnival को और साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारी कोई अपडेट मिस ना कर पाएं। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। और भैया सबसे बड़ा गेनर जो कि रहा है, जिसे सबसे ज्यादा पैसे मिले हैं, तो वो है भैया Jitesh Sharma. इन भाई साहब की प्राइस जो है तीस लाख से बढ़कर, सॉरी बीस लाख प्राइस थी और अब हो चुकी है ग्यारह करोड़। जी हाँ, ग्यारह करोड़ इनकी प्राइस हो चुकी है। अब ये डिजर्वेटली मेरे हिसाब से तो यार आरसीबी ने ज्यादा नहीं, कुल छह सात करोड़ रुपए ज्यादा वेस्ट किए हैं Jitesh Sharma पे। चार करोड़ में Jitesh Sharma आरसीबी आना चाहिए थे, लेकिन ग्यारह करोड़ में आ रहे हैं तो ठीक है, अब आ रहे हैं तो आ रहे हैं। देखो भैया रिकॉर्ड का तो ऐसा है कि भैया कप्तान थे पंजाब किंग्स के, लिखा हुआ था कि अगर शिखर धवन अनफिट हुए तो कप्तान यही बनेंगे, लेकिन भाई की फॉर्म इतनी खराब हो गई कि इनको कप्तान तो छोड़ो, प्लेइंग इलेवन में खिलाना मुश्किल हो चुका था। सो ऐसे में भैया ये डिजर्वेटली तो नहीं थे, लेकिन पैसे जो है आरसीबी ने इन पर ग्यारह करोड़ लुटा दिए हैं और सबसे बड़ा PRICE HIKE इन्हीं को मिला है, लगभग पाँच हजार पाँच सौ परसेंट का हाइक इनका हो चुका है। अब उसके बाद भैया अगला नाम है इस लिस्ट में
Young Indian wicket keeper has joined.
Akash Deep. ये भाई साहब आरसीबी से जा चुके हैं, ये फुल्ली डिजर्वेटली है बिकॉज जब आए थे तब जो है ये इंटरनेशनल प्लेयर नहीं थे, अब ये इंटरनेशनल प्लेयर हो चुके हैं और लखनऊ सुपर जायंट्स का हिस्सा है। बीस लाख में ये आरसीबी में आया था और अब जो है आठ करोड़ के अंदर लगभग चार हजार परसेंट के गेन के साथ लखनऊ सुपर जायंट्स का हिस्सा ये बन चुके हैं।
अब उसके बाद में जी अगला नाम है Noor Ahmed का। Noor Ahmed अफगानिस्तान के शानदार प्लेयर, इनकी जो पहले की प्राइस थी वो थी 30 लाख, गुजरात टाइटंस के लिए खेलते थे और अब ये 10 करोड़ में हिस्सा हो चुके हैं चेन्नई सुपर किंग्स का। चेन्नई सुपर किंग्स जहां जनरली तो छोटी एज के प्लेयर जाते नहीं हैं, वो उसे प्लेयर्स का वृद्धाश्रम समझा जाता है, लेकिन भैया Noor Ahmed की एंट्री वहां पे हो चुकी है। आखिर वृद्धाश्रम में कोई सेवा भाव के लिए भी तो होने चाहिए ना लोग, तो वो काम करेंगे ये सैम करन और इनके साथ एक दो और बंदे। खैर अगला नाम की तरफ चलते हैं और अगला नाम है जी इस लिस्ट के अंदर वो है Tushar Deshpande. देखिए एक आरसीबी में आया, फिर आरसीबी से गया, अब चेन्नई में आया और चेन्नई से गया, यानी कि Tushar Deshpande. देखिए महेंद्र सिंह धोनी ने इस प्लेयर को बनाया है बिकॉज भैया स्विंग बॉलर्स उनको पसंद है और उनकी पसंद की वजह से ही Tushar Deshpande को मोटा PRICE HIKE मिला है और अब वो राजस्थान रॉयल्स का हिस्सा बन चुके हैं 6 करोड़ 40 लाख जैसी बड़ी रकम में। इनका भी लगभग दो ढाई हजार परसेंट का PRICE HIKE हो चुका है। देखिए क्या ये डिजर्व करते थे उस सवाल पर अगर आए तो भैया ये डिजर्व तो मेरे हिसाब से करते थे, बिकॉज IPL के अंदर इंडियन पेसर्स की कमी है और जहां डिमांड, इकोनॉमिक्स का बेसिक सा रूल है कि जहां डिमांड कम होती है वहां प्राइस ऑलरेडी, जहां डिमांड ज़्यादा होती है और सप्लाई कम होती है तो प्राइस ऑलरेडी ऊपर चली जाती है। तो उसी बात का फ़ायदा जो है Tushar Deshpande को मिल चुका है। और फ़ायदा खैर एक बंदे को और मिला है जो क्या है इस लिस्ट का हमारा आखिरी नाम, यानी कि आरसीबी में आए हुए Rasik Salam, जो कि पिछली बार दिल्ली कैपिटल्स के ब्रेकआउट स्टार रहे थे। 8 मैचेस में 9 विकेट लिए थे Rasik Salam ने और अब इसी वजह से उनका प्राइस जो है वो 20 लाख से बढ़कर 6 करोड़ हो चुका है। लेकिन भैया वो कोटला की पिच थी जहां पेसर्स को मदद थी, अब ये चिन्नास्वामी की पिच है जहां पेसर क्या और स्पिनर्स क्या सबके लिए कब्रिस्तान है। तो भैया ऐसे में देखना होगा कि Rasik Salam के प्राय आंकड़े कितने अच्छे होते हैं। मैंने पहले ही बताया इकोनॉमिक्स का रूल, डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम, यानी कि प्राइस ऊपर जाएगा। तो उसी वजह से इनका भी प्राइस जो है 20 लाख से 6 करोड़ तक जा चुका है। लेकिन भैया पिछली वीडियो में हमने बात की थी बहुत से बंदों के प्राइस कम भी हो गए हैं, तो अब ये वो बंदे हैं जिनके प्राइस सब्सटेंशियली ग्रो कर गए हैं इस IPL Auction 2025 के बाद। आपको क्या लगता है इनमें से कौन अपना प्राइस डिजर्व करता है और कौन नहीं करता है, अपनी राय कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और साथ ही साथ कुछ काम और करना है आपको, वो क्या है लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बिकॉज आप लाइक करेंगे तो मेरा 150 ग्राम खून बढ़ जाएगा, इसलिए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाते रहिए ताकि आप हमारी कोई अपडेट मिस ना कर पाएँ। और मैं आपसे मिलूंगा किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।